हेलो दोस्तों, आप सभी का All About Socius में स्वागत है। और सर्वप्रथम आप सभी को, हम सभी को International Women's Day की हार्दिक शुभकामनाएं। आप सभी को पता है कि आज अंतर्राष्ट्रीय Mahila Divas है, जो कि प्रतिवर्ष 8 मार्च को मनाया जाता है। इस बार जो 2024 को मनाया जा रहा है, इसका थीम है invest in women accelerate progress. ये आप लोग याद रखिएगा, बहुत ही इम्पॉर्टेंट फैक्ट है। और इसके साथ ही हम लोग आज Women's Day को आखिर में क्यों मनाया जाता है, Women's Day से रिलेटेड जो भी कुछ हमारी सामाजिक आर्थिक जो फैक्ट्स हैं उसको हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे मैं कुछ इससे और भी रिलेटेड जो कि आ, अलग से बोलें कि फैक्ट्स हैं उसको भी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले ये मैं बता दूं कि मैंने बहुत जगह जो कंटेंट जब मैं कलेक्ट कर रही थी इससे रिलेटेड, तो ऐसा मुझे पढ़ने को मिला कि जो अंतर्राष्ट्रीय Mahila Divas होता है, इस दिवस पे महिलाएं जो होती हैं पर्पल कलर, जो कि आप लोग पेन का कलर देख सकते हैं या जिसे बैगनी कलर भी कहते हैं, इसको बहुत ज़्यादा पसंद करती हैं आज के दिन यूज करना, आपने चाहे जिसमें कपड़े में हो चाहे बाकी फ्लावर्स वगैरह देना करना, इस तरीके से ये लोग यूज करते हैं। तो इसके पीछे आखिर में रीज़न क्या होता है, ये लोग पर्पल कलर को आज बहुत ज़्यादा इंकरेज क्यों करते हैं? तो जो पर्पल कलर होता है वो न्याय और गरिमा का एक बोले इंडिकेशन होता है या प्रतीक होता है। दूसरा कि महिलाओं के ऊर्जावान व्यक्तित्व को भी ये दर्शाता है पर्पल कलर। तो इसलिए आज के जो दिन है वो महिलाएं जो होती हैं वो पर्पल कलर को ज़्यादा पसंद करती हैं। अगर हम बात करें कि पहला जो International Women's Day मनाया गया है तो इसका पहली बार आखिर में आ, किसके मन में ये ख्याल आया था और ये पहली बार कब मनाया गया था, तो इसके बारे में भी हम लोग थोड़ा सा चर्चा कर लेंगे। पहली बार जो मनाया गया था इसको तो हम लोग पहले बाद में चर्चा करेंगे। सबसे पहले चर्चा ये करेंगे कि आखिर में इसके लिए मन में ख्याल किसके आया था। तो एक सोशलिस्ट बोलेंगे, समाजवादी या समाज सुधारक बोलेंगे, तो ये जर्मनी से बिलोंग करती हैं और इनका नाम है क्लारा जेटकिन। ये आप लोग याद रखिएगा, क्लारा जेटकिन। क्लारा जेटकिन जो हैं, इन्होंने 1910 में, 1910 ईस्वी में इन्होंने ऐसा विचार प्रस्तुत किया था कि एक ऐसा दिन होना चाहिए पूरे वर्ष में जो कि महिलाओं के लिए, उनके सम्मान के लिए, उनके अधिकारों के लिए मनाया जाए। और पहली बार जो mahila divas के रूप में यदि कोई ऐसा कहें कि प्रोग्राम मनाया गया या ये बोले कोई डे सेलिब्रेट किया गया, तो वो पहला था नेशनल Women's Day के नाम से। ये यहाँ पे मैं लिखती हूँ, नेशनल Women's Day के नाम से ये मनाया गया था। और ये मनाया गया था किस डेट में? 28 फरवरी 1909 में मनाया गया था। ये तो कुछ इससे जुड़े हुए फैक्ट थे, लेकिन इसके साथ ही हम लोग इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री पे नज़र डालेंगे कि आखिर में हिस्ट्री क्या कहती है, हम आखिर में आ, mahila divas जो है वो मनाते ही क्यों हैं। तो एक ब्रीफ इंट्रो देख लेंगे इसका। अंतर्राष्ट्रीय mahila divas दुनिया भर के कई देशों में मनाया जाता है। यहाँ तक मैं बता दूं कि कुछ देश ऐसे हैं कि जो आज के दिन जो होता है वो छुट्टी भी रहता है, अवकाश रहता है, राष्ट्रीय अवकाश मनाया जाता है वहाँ पे, और लोग इसको एक त्यौहार की तरह सेलिब्रेट करते हैं। हालांकि बहुत ऐसे देश हैं जहाँ पे अवकाश नहीं होते हुए भी लोग इसे एक त्यौहार की तरह सेलिब्रेट करते हैं। यहाँ पे मैं एक बात और बता दूं कि ये बात सिर्फ महिलाओं की नहीं है कि हाँ महिलाओं के लिए ही मनाया जाता है, बल्कि अगर हम एक फैक्ट को देखें, हम हर सोसाइटी की बात कर रहे हैं, आपके घरों में, हमारे घरों में, हर किसी के घर में देखें तो कोई ना कोई महिला ज़रूर होती है, चाहे वो माँ के रूप में होती है, चाहे वो पत्नी के रूप में होती है, चाहे वो बहन के रूप में होती है, चाहे वो पुत्री के रूप में होती है। तो ये हम देखेंगे कि प्रत्येक परिवार में महिला ज़रूर होती है और इसलिए ये हमारा उत्तरदायित्व होता है कि ये जो mahila divas है ये बल्कि हर परिवार में हर किसी को मनाना चाहिए। यह एक ऐसा दिन है जब महिलाओं को राष्ट्रीय, जातीय, भाषाई, सांस्कृतिक, आर्थिक या राजनीतिक विभाजनों की परवाह किए बिना उनकी उपलब्धियों के लिए पहचाना जाता है। mahila divas मनाने के लिए 8 मार्च का दिन चुनने की एक खास वजह है। दरअसल अमेरिका में काम करने वाली महिलाओं ने, जो कि सोशलिस्ट पार्टी से रिलेटेड भी थी, 8 मार्च को अपने अधिकारों को लेकर आंदोलन इन्होंने छेड़ा था।
सोशलिस्ट पार्टी ऑफ अमेरिका ने न्यूयॉर्क में 1908 में वर्कर्स को सम्मान देने के मकसद से ये दिन चुना था। वहीं पे रूसी महिलाओं ने Mahila Divas मनाते हुए पहले विश्व युद्ध का विरोध किया था। रूस की महिलाओं ने ब्रेड एंड पीस को लेके, अर्थात हमें शांति चाहिए और भोजन चाहिए, 1917 में हड़ताल की थी। और 1917 का जो सन है ये आप लोगों को बहुत ही अच्छे से याद होगा, ये जो है रूसी क्रांति का ईयर है। तो आप लोग ये देखेंगे कि जो Mahila Divas है इसका एक हमें अगर पक्ष ये दिखे तो रूसी क्रांति से भी ये काफ़ी हद तक जुड़ा हुआ है। यूरोप में महिलाओं ने 8 मार्च को पीस एक्टिविस्ट को सपोर्ट करने के लिए रैलियां निकाली थी। इस वजह से 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय Mahila Divas मनाने की शुरुआत हुई। बाद में 1975 में, यहाँ पे 1975 सन दिया है, अगर आप लोग आज लेक्चर मेरा सुनेंगे तो आज का जो हम लोगों ने क्वेश्चन पुटअप किया है और उसको आप लोग देखेंगे तो आज का क्वेश्चन भी सेम यही है कि जो यूएन था अंतर्राष्ट्रीय Mahila Divas को सबसे पहले किस वर्ष जो है मान्यता दिया था, तो ये था 1975 में संयुक्त राष्ट्र ने अंतर्राष्ट्रीय Mahila Divas को मान्यता दे दी थी। अब अगर हम बात करें कि महिलाओं में आखिर में द पावर ऑफ वुमेन की, कि महिलाओं में आखिर में क्या हमें देखने को मिलता है, उनकी आखिर में जो पर्सनालिटी है या उनका व्यक्तित्व है वो खास क्यों होता है। महिलाओं में जन्मजात नेतृत्व गुण समाज के लिए संपत्ति है। प्रसिद्ध अमेरिकी धार्मिक नेता ब्रिघम यंग ने ठीक ही कहा है, ये आप लोग हमेशा ये जो कथन है वो सुनते हैं, तो ये जो कथन है ब्रिघम यंग के द्वारा दिया गया है, ये एक अमेरिकी धार्मिक नेता रहे हैं। इन्होंने कहा है कि जब आप एक आदमी को शिक्षित करते हैं तो आप एक आदमी को शिक्षित करते हैं, लेकिन जब आप एक महिला को शिक्षित करते हैं तो आप एक पीढ़ी को शिक्षित करते हैं। भारतीय महिलाएं ऊर्जा से लबरेज, दूरदर्शिता, जीवंत उत्साह और प्रतिबद्धता के साथ सभी चुनौतियों का सामना करने में सक्षम हैं। भारत के प्रथम नोबेल पुरस्कार विजेता रविन्द्रनाथ टैगोर के शब्दों में यदि देखा जाए, ये रविन्द्रनाथ टैगोर के कोट हैं कि हमारे लिए महिलाएं न केवल घर की रोशनी हैं बल्कि इस रोशनी की लौ भी हैं। अनादिकाल से ही महिलाएं मानवता की प्रेरणा का स्रोत रही हैं, चाहे वो झांसी की रानी लक्ष्मीबाई को ले लें या फिर भारत की पहली महिला शिक्षिका सावित्रीबाई फुले। महिलाओं ने बड़े पैमाने पर समाज में बदलाव के बड़े उदाहरण जो हैं स्थापित किए हैं। और अगर हम आज के समय की बात करें तो आप लोग चाहे वो बड़े-बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट की बात कर रहे हैं या आप एजुकेशन के फील्ड में देखेंगे या फिर साइंस टेक्नोलॉजी के फील्ड में देखेंगे, आप लोगों को हर जगह महिलाओं की जो भागीदारी है वो ज़रूर दिखाई देती है। अब बात आती है ब्रेकिंग बैरियर्स की कि अगर महिलाओं को जिस तरीके से समाज में रखा जाता है तो क्या हमें उसी तरीके से चलना चाहिए या फिर उसके आगे भी हमें कुछ सोचने की ज़रूरत है अगर हमें समाज की जो आज की मांग है उसके साथ चलना है तो। तो इसके लिए हमें ये देखना पड़ेगा कि महिलाओं की जो स्थिति पहले रही है उसमें काफ़ी हद तक चेंजेस करने की ज़रूरत है। नारी के संघर्ष का ही ये परिणाम है कि अब वह हर क्षेत्र में भी आगे भर बढ़ रही है या फिर आगे आ रही है। जो कभी पुरुषों के प्रभुत्व वाला माना जाना या और समझा जाता था, तो ये हम देखेंगे कि जो सोसाइटी थी वो पैट्रियार्कल थी या ये बोलें कि पुरुष प्रधान समाज था, तो वहाँ पे महिलाएं भी हर क्षेत्र में आगे आ रही हैं। और ये जो है ऐसे ही नहीं मिल गया है। महिलाओं महिलाओं को हम देखें कि जो हर क्षेत्र में आगे आना हमें दिख रहा है तो वो ऐसे ही नहीं मिल गया है, बल्कि जो महिलाएं हैं या फिर नारी है वो हर स्टेप पे संघर्ष की है, तब जाके वो यहाँ तक पहुँच पा रही है। स्त्री शिक्षा के व्यापक प्रसार के कारण ही उन्हें अपने व्यक्तित्व विकास के अवसर मिले हैं। औद्योगिकरण या फिर औद्योगिकरण, शहरीकरण और आधुनिकीकरण के कारण महिलाएं आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर हो रही हैं या हो पाई हैं। अब अगर हम ये बात करें कि क्या महिलाएं ऐसी हैं कि इस इतनी काबिलियत है उनके अंदर कि वो अपनी सोसाइटी में एक पहचान बना सकती हैं, तो अगर हम बात करें अपने इतिहास की तो इतिहास गवाह है कि अगर चाहे वो हम लक्ष्मीबाई की बात करें या अभी आप लोग देखें सावित्रीबाई फुले की बात करें, तो ऐसी बहुत ऐसी महिलाएं रही हैं जिन्होंने उस समय में भी, जिस समय की महिलाओं की स्थिति बहुत ही दयनीय थी, बहुत ही पिछड़ी स्थिति थी, उन्होंने आगे बढ़ के और समाज में अपना योगदान दिया था। भारत में कई महिला नेताओं और सेनानियों का घर है। अगर भारत की हम बात करें तो ये देखा जाए तो कई महिला नेताओं की बात करें या फिर जो सेनानी है, स्वतंत्रता सेनानी, उनका घर माना जाता है, जिन्होंने देश के ऐतिहासिक, सामाजिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक परिदृश्य के साथ साथ व्यापार और साहित्य में भी अपनी अस्थायी छाप छोड़ी हैं।
तो अगर अरुंधति राय की बात आप लोग अगर देख लीजिए तो आप लोग देखेंगे कि साहित्य में इनका काफ़ी अच्छा नाम है। इस विविध समूह में इंदिरा गांधी की बात कर लें, अगर पॉलिटिकल हमें अगर साइड से देखते हैं, निर्मला सीतारमण अभी हाँ आप लोग देख ही रहे हैं एट प्रेजेंट में, मैरी काम, अरुंधति राय, द्रौपदी मुर्मू जी जैसे अग्र अग्रणी जो हैं लीडर्स हमें दिखाई देते हैं आज के समय में भी। अब अगर हम बात करें अर्थव्यवस्था में महिलाओं की क्या भागीदारी है, तो महिलाएं जो हैं वो सकल घरेलू उत्पाद में महिलाओं के योगदान के मामले में वैश्विक औसत जो है वो सैंतीस प्रतिशत है, उसकी तुलना में भारत में महिलाओं का जो योगदान है वो सत्रह प्रतिशत है। तो आप देखेंगे अगर वैश्विक औसत की बात करें तो ये थर्टी सेवन परसेंट अर्थात सैंतीस प्रतिशत दिखाई देती है, जबकि भारत में महिलाओं का जो योगदान है किसमें, सकल घरेलू उत्पाद में, तो ये मात्र सत्रह प्रतिशत है। यदि महिलाएं भी पुरुषों के समान अर्थव्यवस्था में भागीदारी करें तो इससे वर्ष 2025 तक भारत की वार्षिक जीडीपी जो है वो 2.9 ट्रिलियन अर्थात 2.9 ट्रिलियन डॉलर की वृद्धि हो सकती है। तो यहाँ पे ये हमें समझने की ज़रूरत है कि महिलाओं का जो योगदान है वो कितनी ज़्यादा ज़रूरी है समाज के या देश के विकास के लिए। अगर शिक्षा की बात करें तो क्या शिक्षा से महिलाओं के योगदान कुछ समाज में होते हैं, या महिलाएं जब शिक्षित होती हैं तो क्या समाज में किस प्रकार का विकास या किस प्रकार का हमें एक बोलेंगे कि परिवर्तन देखने को मिलता है। तो स्त्री शिक्षा जो है वो स्त्री और शिक्षा को अनिवार्य रूप से जोड़ने वाली अवधारणा है। इसका एक रूप शिक्षा में स्त्रियों को पुरुषों की तरह शामिल करने से संबंधित है। तो स्त्री शिक्षा का अर्थ यही निकलता है कि जिस प्रकार से समाज में पुरुष शिक्षित दिख रहे हैं, उन्हीं के लेवल में महिलाओं को भी या स्त्रियों को भी लाने की ज़रूरत है। दूसरे रूप में यह स्त्रियों के लिए बनाई गई विशेष शिक्षा पद्धति को संदर्भित करता है। भारत में मध्य और पुनर्जागरण काल के दौरान स्त्रियों को पुरुषों से अलग तरह की शिक्षा देने की धारणा विकसित हुई थी। तो अगर हम भारत का मध्य मिड पीरियड देखें या फिर पुनर्जागरण काल के समय में देखें तो जो स्त्रियां थीं उनको एक अलग तरीके की एजुकेशन दी जाती थी, शिक्षा दी जाती थी, पुरुषों को एक तरह अलग तरीके की शिक्षा दी जाती थी। अगर आप लोग अपने अगर पिछली पीढ़ी की तुलना करें तो आप लोगों को ये देखने को मिलेगा कि जो महिलाएं होती थी तो ये एक आम धारणा थी कि अगर महिला है तो उसे घर में किस प्रकार से जो घरेलू काम काज होते हैं वो अच्छे से आने चाहिए, उनको सिलाई, बुनाई, कढ़ाई ये जो काम होते हैं वो उनको बखूबी आने चाहिए।
वहीं पे पुरुषों की जो शिक्षा थी वो उनके व्यवसाय से संबंधित होती थी। वर्तमान दौर में यह बात सर्वमान्य है कि स्त्री को भी उतना शिक्षित होना चाहिए जितना कि पुरुष को होना चाहिए। यह सिद्ध सत्य है कि यदि माता शिक्षित नहीं होगी तो देश की संतानों का कदापि कल्याण नहीं हो सकता है। संस्कृत में एक उक्ति जो है वो प्रसिद्ध है कि नास्ति विद्यासम चक्षुर्नास्ति मातृ समो गुरु। इसका अर्थ क्या निकलता है? इसका अर्थ है कि इस दुनिया में विद्या के समान नेत्र नहीं है और माता के समान गुरु नहीं होती है। तो यह आप सभी को पता है कि जो माँ होती है वो प्रथम शिक्षक होती है। चाहे जब हम बात अपने अंतःक्रियावाद की, प्रतीकात्मक अंतःक्रियावाद की बात करें तो जिसमें कि हमें ये देखने को मिलता है कि जो हमारा परिवार होता है वो प्रथम स्कूल होता है, विद्यालय होता है। चाहे वो कूले की बात करें तो या फिर मीट की बात करें तो उन्होंने इस बात को एक्सेप्ट किया है। तो जो माता होती है, ये इसीलिए कहा जाता है कि यदि माता शिक्षित होती है तो वो कई पीढ़ियों को शिक्षित कर देती है। शिक्षा प्राप्त करके आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर होने का अर्थ यह नहीं है कि नारी शिक्षित होकर पुरुष को अपना प्रतिद्वंदी मानते हुए उसके सामने ही मोर्चा लेकर खड़ी हो जाए। ये जो पॉइंट है आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पॉइंट है कि शिक्षा का मतलब ये नहीं है कि हम एक दूसरे को अपना प्रतिद्वंदी माने, चाहे वो पुरुष है या फिर महिला है। यहाँ पे बात अपोनेंट की नहीं है, बात प्रतिद्वंदिता की नहीं है। यहाँ पे बात यह है कि आर्थिक क्षेत्र में भी पुरुष के बराबर समानता का अधिकार प्राप्त करके उसके साथ मैत्रीपूर्ण संबंध संबंध के समीकरण बनाने में सक्षम बने। तो यहाँ पे एक बात मैं और कहना चाहूँगी कि अगर मान लेते हैं कि प्रत्येक परिवार में हम देखेंगे, जैसा कि मैंने पहले ही कहा कि माता होती है, पत्नी होती है, बहन होती है, पुत्री होती है, या फिर अगर हम ये देखें कि परिवार में जितनी भी महिलाएं होती हैं तो उनके जो भी काम होते हैं, अगर देखा जाए घर में बहुत सारे काम होते हैं, तो जो भी वो घरेलू काम करती हैं उनको पता है कि हम नहीं करेंगे तो परिवार सही से नहीं चल पाएगा, लेकिन कम से कम ये परिवार के प्रत्येक सदस्य का इतना उत्तरदायित्व तो बनता है कि वो जो भी काम करती हैं, जितना अपना मेहनत देती हैं, परिश्रम देती हैं, एटलीस्ट उसकी उतनी इज्जत करनी चाहिए, उसको उतना रिस्पेक्ट देना चाहिए, उसको उतना सम्मान मिलना चाहिए कि हाँ, अगर एक परिवार स्वस्थ नज़र आ रहा है, चाहे वो मानसिक रूप से या शारीरिक रूप से, तो इसमें महिला के योगदान को नहीं नकारा जा सकता है। और इसलिए कम से कम महिला को इतना सम्मान तो मिलना चाहिए कि वो पूरे परिवार को संभाले रहती है।
अब अगर बात चैलेंजेस के करें कि आखिर में क्या इतना सब कुछ आसान है महिलाओं की जो शिक्षा की अगर बराबरी की बात कर रहे हैं पुरुषों से, तो क्या ये इतना ज़्यादा आसान है? ये जो भी आप लोगों को आज पॉइंट हालांकि थोड़ा सा हटके है, लेकिन इसको हटके नहीं बोलेंगे क्योंकि ये चूँकि हम समाज शास्त्र में समाज का ही अध्ययन करते हैं और समाज में महिलाएं जो हैं एक महत्वपूर्ण रोल निभाती हैं, महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं, तो उनके बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। जो भी आप लोगों को दिखेगा कि जो आप लोगों को कथन वाले जो क्वेश्चन करके आते हैं, जो उसमें इस तरीके के क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछ दिए जाते हैं जो कि कॉन्सेप्चुअल बेस्ड होते हैं, असर्शन रीजन वाले। तो यहाँ पे अगर हम चैलेंजेस की बात करें तो यहाँ पे हम देखेंगे कि भारतीय समाज ही हम सभी को पता है कि पुरुष प्रधान समाज है। महिलाओं को पुरुषों के बराबर सामाजिक दर्जा नहीं दिया जाता है। हालांकि ग्रामीण क्षेत्रों की अपेक्षा शहरी क्षेत्रों में स्थिति ग्रामीण क्षेत्रों से अच्छी है, परंतु इस तथ्य से भी हम इनकार नहीं कर सकते हैं कि आज भी देश की अधिकांश आबादी जो है वो ग्रामीण क्षेत्रों में ही रहती है। लैंगिक असमानता की चुनौती जो है वो आज भी हमारे समकक्ष जो है या हमारे समक्ष हमारे सामने एक कठोर वास्तविकता के रूप में खड़ी है। यहाँ तक कि देश में कई शिक्षित और कामकाजी सही जो शहरी महिलाएं होती हैं वो भी लैंगिक असमानता का अनुभव करती हैं। तो यहाँ पे अगर इसका बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल हम देखें तो मान लेते हैं कि कोई ऐसा परिवार है जिसमें महिला और पुरुष दोनों वर्किंग होते हैं, जॉब करते हैं या काम करते हैं। वहाँ पे ये अक्सर देखने को मिलेगा कि जो पुरुष होता है वो जब अपने ऑफिस से या काम करके घर वापस आता है तो ये उम्मीद करता है कि जो उसकी वाइफ है या पत्नी है वो चाय बना के ला के देगी, रात का खाना वही बनाएगी, कपड़े वही धुलेगी। तो जो महिला होती है, अगर महिला नौकरी में है तो उसको घर के जो काम होते हैं वो तो होते ही हैं, जो ड्यूटी पे काम करना है तो उसके लिए ये डबल काम हो जाता है। तो इस प्रकार से जो कामकाजी शहरी महिलाएं हैं वो भी लैंगिक असमानता का अनुभव करती हैं। अगला पॉइंट है कि समाज में यह मिथ काफ़ी प्रचलित है कि किसी विशेष कार्य या परियोजना के लिए महिलाओं की दक्षता उनके पुरुष समकक्षों के मुकाबले कम होती है और इसी कारण देश में महिलाओं तथा पुरुषों के औसत वेतन में काफ़ी अंतर पाया जाता है। देश में महिला सुरक्षा अभी एक बड़ा मुद्दा बना हुआ है, जिसके कारण कई अभिभावक लड़कियों को स्कूल भेजने से कतराते हैं। हालांकि ये मैक्सिमम जो है वह हमको ग्रामीण जो समाज है या ग्रामीण क्षेत्र है वहाँ पे देखने को मिलते हैं, जहाँ पे स्कूल्स वगैरह बहुत ज़्यादा दूर होते हैं। हालांकि सरकार द्वारा इस क्षेत्र में काफ़ी काम किया गया है, परंतु ये सभी प्रयास इस मुद्दे को पूर्णतः संबंधित करने में या उसको अस मतलब ये बोलें कि उसको समाप्त करने में असफल रहे हैं।
अब यदि बात करें कि अगर हम भविष्य क्या देखते हैं, अगर महिलाओं को एम्पावर कर दिया जाए, महिलाओं की सशक्तिकरण कर दिया जाए, तो इससे हमें भविष्य क्या दिखता है, भविष्य में हमें क्या देखने को मिलेगा। ये हम सभी को पता है कि अगर महिलाएं शिक्षित होती हैं तो ये तो नॉर्मल सी बात है कि भविष्य जो है समाज का वो काफ़ी आज की तुलना में तो बेहतर होगा ही होगा। यहाँ पे बात महिलाओं के शिक्षित होने की हो रही है, ना कि पुरुषों के प्रतिद्वंदी होने की हो रही है। तो यहाँ पे मीनिंग आप लोगों को ये समझना है कि महिलाओं के शिक्षित होने की बात हो रही है। जब कोई भी व्यक्ति शिक्षित होता है तो कम से कम इतना होता है कि वो समाज को बेहतर तरीके से समझ सकता है, जिससे कि एक स्वस्थ समाज की कल्पना हम कर सकते हैं। इसके लिए आखिर में कि जो हमारा समाज है वो एक आगे को स्वस्थ तरीके से आगे बढ़े, इसके लिए अगर हम भारत की बात करें तो भारत में ऐसी गवर्नमेंट की तरफ से, सरकार की तरफ से कई सारी जो योजनाएं हैं वो चलाई जाती हैं। तो इसमें से आप लोगों के लिए एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मिलेंगे। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए देश के सभी क्षेत्रों में उन्हें मुख्य धारा में लाने के लिए विभिन्न योजनाएं, कार्यक्रम लागू करता है। और इसमें अगर हम पहले योजना की बात करें तो ये है वन स्टॉप सेंटर और महिला हेल्पलाइनों का सार्वभौमिकरण। यहाँ पे आप लोग इसके बारे में मैंने डिटेल में लिखा है, ठीक है, इसको हम लोग एक बार डिस्कस भी कर लेते हैं। डब्ल्यू सी डी अर्थात वन स्टॉप सेंटर की बात जो हो रही है, डब्ल्यू सी डी मंत्रालय निर्भया फंड से दो योजनाओं का संचालन कर रहा है, ये आप लोग ध्यान रखिएगा। अर्थात वन स्टॉप सेंटर और महिला हेल्पलाइनों का सार्वभौमिकरण, ये दोनों जो है वो डब्ल्यू सी डी मंत्रालय जो है वो निर्भया फंड से संचालित करता है। डब्ल्यू सी डी का मतलब है वोमेन एंड चाइल्ड डेवलपमेंट मंत्रालय, तो इसको आप लोग ध्यान रखिएगा। वन स्टॉप सेंटर जिसे सखी सेंटर के नाम से जाना जाता है, का उद्देश्य हिंसा, घरेलू हिंसा सहित, इसमें घरेलू हिंसा भी आता है, आ, से प्रभावित महिलाओं को एक ही छत के नीचे पुलिस सुविधा, चिकित्सा सहायता, कानूनी सहायता और कानूनी परामर्श प्रदान करना जैसी एकीकृत सेवाओं की सुविधा प्रदान करना है। मनोसामाजिक परामर्श, अस्थायी आश्रय आदि भी। महिला हेल्पलाइन डब्ल्यू एच एल योजना सार्वजनिक और निजी स्थानों पर हिंसा से प्रभावित महिलाओं को पुलिस, वन स्टॉप सेंटर जैसे उचित प्राधिकारी से जोड़कर 24 घंटे आपातकालीन और गैर आपातकालीन प्रतिक्रिया प्रदान करती है। अस्पताल, कानूनी सेवाएं आदि ये इसमें मिलता है। डब्ल्यू एच एल देश भर की महिला कल्याण योजनाओं और कार्यक्रमों के बारे में जानकारी प्रदान करने के अलावा बचाव वैन और परामर्श सेवाओं के साथ संकटग्रस्त महिलाओं का भी समर्थन करता है। महिला हेल्पलाइन से सेवाएं प्राप्त करने के लिए महिलाएं जो हैं वो वन एट वन शॉर्ट को डायल कर सकती हैं। तो ये आप लोगों को कुछ इसमें फैक्ट्स मिले जो कि आप लोगों को ध्यान रखना है। अगली अगर योजना की बात करें तो ये है स्वाधार गृह योजना। स्वाधार गृह योजना उन महिलाओं के लिए केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में कार्यान्वित की जा रही है जो कठिन परिस्थितियों की शिकार हैं और उन्हें पुनर्वास के लिए संस्थागत समर्थन की आवश्यकता है ताकि वे सम्मान से अपना जीवन जी सकें। अगली योजना उज्ज्वला योजना, जो कि आप लोगों को बहुत देखने को ये उज्ज्वला योजना मिला होगा। आप सभी में से बहुत ऐसे हमारे साथी होंगे जो उन्होंने इसका लाभ भी उठाया होगा। उज्ज्वला योजना को तस्करी की रोकथाम और वाणिज्यिक यौन शोषण की के लिए तस्करी के पीड़ितों के बचाव, पुनर्वास, पुनः एकीकरण और प्रत्यावर्तन के लिए एक केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में कार्यान्वित किया जा रहा है। उज्ज्वला योजना जो है बड़े बड़े बैनर्स पे बड़े बड़े सिटीज़ में अक्सर करके आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे, जो कि रोड्स के किनारे लगाए भी गए रहते हैं। कामकाजी महिला छात्रावास। कामकाजी महिला छात्रावास योजना को सरकार द्वारा शहरी, अर्ध शहरी या यहाँ तक कि ग्रामीण क्षेत्रों में जहाँ भी संभव हो कामकाजी महिलाओं को उनके बच्चों के लिए डे केयर सुविधा के साथ सुरक्षित और सुविधाजनक स्थान पर आवास प्रदान करने के लिए उद्देश्य से कार्यान्वित किया गया है, जहाँ महिलाओं के लिए रोजगार के अवसर मौजूद हैं। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट योजना, ये आप सभी को पता है। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना 22 जनवरी 2015 को बाल लिंग अनुपात सीएसआर में गिरावट और जीवन चक्र के दौरान लड़कियों और महिलाओं के सशक्तिकरण के संबंधित मुद्दों को संबंधित करने के उद्देश्य से शुरू की गई थी। योजना का उद्देश्य लिंग आधारित लिंग चयन उन्मूलन को रोकना, बालिकाओं के अस्तित्व और सुरक्षा को सुनिश्चित करना और बालिकाओं की शिक्षा और भागीदारी सुनिश्चित करना है। अगली योजना की बात करते हैं, महिला शक्ति केंद्र एमएसके। ये योजना जो है वो सामुदायिक भागीदारी के माध्यम से ग्रामीण महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए केंद्र प्रायोजित योजना के रूप में महिला शक्ति केंद्र योजना को नवंबर 2017 में मंजूरी दी गई थी। इसका उद्देश्य महिलाओं के लिए बनाई गई योजनाओं और कार्यक्रमों के अंतर क्षेत्रीय अभिसरण को सुविधाजनक बनाना है। यह योजना उत्तर पूर्व और विशेष श्रेणी के राज्यों को छोड़कर जहां फंडिंग अनुपात नब्बे और दस का है, अर्थात नब्बे प्रतिशत जो है वो सेंट्रल गवर्नमेंट और जो दस प्रतिशत है वो केंद्र का होता है, ऐसी फंडिंग की सुविधा हो। केंद्र और राज्यों के बीच साठ और चालीस के लागत साझाकरण अनुपात के साथ राज्य सरकारों और केंद्र शासित प्रदेश प्रशासनों के माध्यम से कार्यान्वित की जाती है। केंद्र शासित प्रदेशों के लिए हंड्रेड परसेंट सौ प्रतिशत केंद्रीय वित्त पोषण प्रदान किया जाता है। अभी यहाँ पे हम लोग और भी कुछ योजना को, एक यहाँ पे प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना है, इसको देख लेंगे, और एक है मिशन शक्ति, तो इसको हम लोग देख लेंगे। P M M V Y प्रधानमंत्री मातृ वंदना योजना एक केंद्रीय आयोग सॉरी प्रायोजित सशर्त नकद हस्तांतरण योजना है जिसे एक जनवरी 2017 से पूरे देश में लागू किया गया। P M M V Y के तहत मातृत्व लाभ सभी गर्भवती महिलाओं को स्तनपान कराने वाली माताओं पी डब्ल्यू और एल एम के लिए उपलब्ध है, अर्थात जो गर्भवती महिलाएं होती हैं और जो फीडिंग कराती हैं, अर्थात स्तनपान कराने वाली माताओं के लिए। पी डब्ल्यू और एल एम को छोड़कर जो केंद्र सरकार या राज्य सरकारों या सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों के साथ नियमित रोजगार में हैं या जो समान लाभ प्राप्त कर रहे हैं, परिवार के पहले जीवित बच्चे के लिए फिलहाल लागू कोई भी कानून जो है वो मान्य होता है। योजना के तहत पात्र लाभार्थी को जो भी एलिजिबल लोग होते हैं उनकी गर्भावस्था और स्तनपान के दौरान कुछ पोषण और स्वास्थ्य संबंधी शर्तों को पूरा करने पर तीन किस्तों में पाँच हज़ार रुपये प्रदान किए जाते हैं। तो ये महिलाओं पे डिपेंडेंट रहता है कि वो उन शर्तों को पूरा करती हैं या नहीं हैं। पात्र लाभार्थी को संस्थागत प्रसव के बाद जननी सुरक्षा योजना अर्थात जे एस वाई के तहत मातृत्व लाभ के लिए अनुमोदित मानदंडों के अनुसार शेष नकद प्रोत्साहन भी मिलता है ताकि एक महिला को औसतन छः हज़ार रुपये मिले। हाल ही में मंत्रालय ने मिशन शक्ति एकीकृत महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम शुरू किया है। एक मिशन मोड में एक छाता योजना जिसका उद्देश्य महिलाओं की सुरक्षा, सुरक्षा और सशक्तिकरण के लिए हस्तक्षेप को मजबूत करना है। तो दोस्तों ये कुछ योजनाएं थी जिसको कि हम लोगों ने डिस्कस किया। तो ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी इम्पॉर्टेंट है, इसको आप लोग ध्यान रखिएगा, जो कि महिलाओं से संबंधित योजनाएं हैं। तो जो भी महिला और सशक्तिकरण का जो हमारा अगर Sociology में टॉपिक देखने को मिलता है, महिला एवं समाज का जो टॉपिक मिलता है, तो इसके नज़रिए से हम देखें तो ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट कुछ फैक्ट्स हैं जो कि आप लोगों को याद रखना चाहिए। और दोस्तों, अगर आप लोगों को आज का लेक्चर पसंद आया होगा तो आप लोग लाइक करके ज़रूर बताइएगा, कमेंट करिएगा, हमें अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। एक बार फिर से आप सभी को अंतर्राष्ट्रीय mahila divas की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।